बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Problem set 5 का क्वेश्चन नंबर 21 और क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। और आप लोग को बता दूं कि इससे पहले कि आपके जो भी क्वेश्चन हैं मैंने ऑलरेडी सॉल्व करवाया हुआ है, तो अगर आपको कोई भी वीडियो नहीं मिल रहा है तो आप सीधे-सीधे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारे वीडियोज़ लाइन से अरेंज किए हुए मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अभी देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 21। इसमें क्या दिया है कि find the possible pairs of coordinates of the fourth vertex D of the parallelogram if three of its vertices are A, B and C। तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ये फिगर बनाया हुआ है, लेकिन इसे मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि ये पतंग जैसा है क्या। तो देखो बच्चों, आपके पास ना तीन क्या है, तीन पॉइंट्स है, और ये क्या है, वर्टाइसेस ऑफ अ पैरेललोग्राम, यानी पैरेललोग्राम के क्या है बच्चों, वर्टाइसेस है, ठीक है। तो सपोज करो कि यहाँ पे आपका आता है बच्चों पॉइंट ए, और यहाँ पर कहीं पर बी आता है, यहाँ पर सी आता है, ठीक है। ये आपका बी है, ये आपका सी है, ओके। तो अब मैं क्या करूँगी ना, ये जो तीनों पॉइंट्स हैं इनको मैंने इस प्रकार से ज्वाइंट कर दिया, ठीक है बच्चों। तो ये देखो, जो आपका पैरेललोग्राम है ना बच्चों, उसके तीन वर्टाइसेस तो दिए गए हैं। अभी यहाँ पे किसकी बात की जा रही है, चौथे वाले वर्टेक्स की बात की जा रही है, यानी डी की, ठीक है। तो हमें क्या बताना है, ये जो हमारा वर्टेक्स डी है ना, उसके जो भी पॉसिबल पेयर्स ऑफ कोऑर्डिनेट्स होंगे, ठीक है, वो हमको बताना है। अब देखो यहाँ पे पॉसिबल क्यों बोल रहा है, क्योंकि देखो अभी ध्यान से सुनना, अगर मैंने यहाँ पर पॉइंट डी लिया, बराबर, अगर मैंने यहाँ पर पॉइंट डी लिया तो हमारा पैरेललोग्राम कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन में ये जो आपका पॉइंट डी है बच्चों, इसका कोई एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बताया है, तो कई सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती है ना। जो हमारा पॉइंट डी है वो यहाँ पे भी आ सकता है, या फिर इधर भी तो आ सकता है, इधर भी तो डी आ सकता है, हाँ जी कि ना जी, कहीं पे भी आ सकता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अगर मैं इधर पॉइंट डी लूँगी तो मेरा जो फिगर है वो कुछ इस प्रकार से बनेगा। देखो जब भी मैंने इधर पॉइंट डी लिया था तो ये था मेरा पैरेललोग्राम, दिखाई दे रहा है बच्चों आप लोगों को, ये देखो पैरेललोग्राम, ठीक है। लेकिन अगर हमने पॉइंट डी इधर ले लिया, ठीक है, सपोज करिए कि पॉइंट डी क्या है बच्चों, इधर है, तो ये पैरेललोग्राम हमको मिलेगा। इसको अभी भूलना, हाँ इसको अभी भूलना। देखो यहाँ पे चार साइड्स आपको दिखाई दे रहे हैं, तो इस प्रकार से आपका पैरेललोग्राम बनेगा। लेकिन अगर आपका पॉइंट डी बच्चों नीचे आ जाए, यहाँ पर आ जाए, ठीक है, तो अब मैं इसको इसको ज्वाइन कर देती हूँ, रुकिए ज़रा, देखिए मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, ओके, और फिर मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो अब देखिएगा, अगर हमने यहाँ पर पॉइंट डी लिया बच्चों तो हमको पैरेललोग्राम कुछ इस तरीके से मिलेगा। देखो अभी ये पतंग जैसा आपको दिखेगा, बताती हूँ, इसको और इसको भूल जाना, हाँ बस अभी इसको देखो, चार साइड्स दिख रहे हैं कि नहीं, ये देखो ये वाला हिस्सा, इसकी मैं बात कर रही हूँ, हाँ ये देखो इसमें चार साइड्स है ना, पैरेललोग्राम के जैसा दिख रहा है कि नहीं, देखो एक ये इधर से, इधर से, इधर से, बराबर। तो देखो ये जो आपका पॉइंट डी है बच्चों, उसके कितने लोकेशंस हो सकते हैं, तीन लोकेशन हो सकते हैं, ठीक है।
आपका पॉइंट डी यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है और यहाँ पर भी हो सकता है, ठीक है। तो हमें करना क्या है, हम यहाँ पे तीनों को कंसिडर करेंगे, यानी अगर हमारा पॉइंट डी यहाँ पर हुआ तो फिर इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, और अगर पॉइंट डी इधर है तो फिर इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, या फिर यहाँ पर लिया तो कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ठीक है, वो हमको इधर फाइंड आउट करना है, बराबर। बात समझ में आ रही है आपको? तो अब देखिएगा इधर मैं आपको ये वाले फिगर में समझाती हूँ, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे ये तीन पॉइंट्स हमने पहले से लिए थे, ए बी सी, बराबर। अब देखो तो हमारा ये ट्रायंगल बन रहा था। अब मैंने पॉइंट डी किधर ले लिया बच्चों, इधर ले लिया, ठीक है, इधर ले लिया। तो हमारा जो पैरेललोग्राम है कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे कई सारे डी है ना, इधर भी डी है, इधर भी डी है, इधर भी डी है, तो हमें पता कैसे चलेगा, इसके लिए हम लोग एक काम करते हैं, इसको लिखते हैं डी वन, और ये वाला जो पॉइंट रहेगा ना इसको लिखते हैं डी टू, और ये वाला जो पॉइंट रहेगा बच्चों इसको हम लोग लिख देते हैं डी थ्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको एक और बात बताती हूँ, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी आप लोग जानते हैं ना, क्या होती है पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी, जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा बच्चों ये वाले पैरेललोग्राम की मैं बात कर रही हूँ, खाली बस ये वाले की, ठीक है। तो अगर ये पैरेललोग्राम है तो इसके अपोजिट साइड्स क्या होंगे बच्चों, यस कॉन्ग्रुएंट होंगे, यानी कि ये वाला साइड और ये वाला साइड आपस में इक्वल हो जाएंगे, फिर ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। एकदम ध्यान से देखना, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब, अब इसको आप जाने दो, हाँ। अब इधर देखो, अगर हमने पॉइंट डी को इधर ले लिया तो फिर क्या होगा, हमारा जो क्वाड्रिलेटरल ये पैरेललोग्राम है कुछ इस प्रकार से हमको मिलेगा, दिख रहा है आपको। तो देखिए यहाँ पे कौन कौन से साइड्स इक्वल होंगे, तो पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स क्या होते हैं बच्चों, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो होगा क्या, देखो इसके अपोजिट में कौन सा वाला साइड है, इसको मत देखना, बार बार बोल रही हूँ इसको, इसको मत देखो, बस इधर देखो, ये वाले फिगर में देखो, ठीक है, खाली बस इसमें बताओ। देखो इसके अपोजिट में ये वाला साइड है ना, यानी ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। देखो इधर एक लाइन खींचा तो इधर भी एक लाइन खींच देंगे, ठीक है, बराबर। और देखो बच्चों ये वाला साइड और ये वाला साइड दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे कि नहीं, क्योंकि ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। तो ये वाला इधर तीन लाइन खींच देती हूँ और ये वाला, ये तीनों आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। अब सुनिएगा, अगर मैंने पॉइंट डी को इधर ले लिया, ओके, तो फिर क्या होगा, हमारा जो क्वाड्रिलेटरल ये पैरेललोग्राम है कुछ इस प्रकार से बनेगा बच्चों, ये हमारा पैरेललोग्राम होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, ये वाले साइड का अपोजिट साइड कौन सा होगा बच्चों, ये वाला साइड होगा। ध्यान से देखोगे ना एकदम अच्छे तरीके से समझेगा। बस आप देखो, देखो इसके अपोजिट में, इसके अपोजिट में कौन सा वाला साइड है बच्चों, दिस वाला साइड। तो इधर अगर मैंने दो लाइन खींचा है तो इधर भी दो लाइन खींच देती हूँ, मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। उसी प्रकार से देखो इसके अपोजिट में कौन सा वाला साइड होगा, दिस वाला साइड दिख रहा है आपको, देखो ध्यान से, है ना। तो इधर अगर तीन लाइन खींचा है तो इधर भी हमको तीन लाइन खींचना पड़ेगा, यानी कि ये तीनों क्या है, आपस में कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है। ये फिगर आपको अच्छे से समझा कि नहीं, एक बार फिर से बताऊं क्या? चलो बच्चों एक बार फिर से आपको ये फिगर ना मैं बता देती हूँ, आपको कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए।
देखिए सबसे पहले तो हमारे पास ये तीन वर्टाइसेस दिए गए हैं, तो मैंने यहाँ पे तीन पॉइंट ले लिए ए बी और सी, ठीक है। और इन दोनों को मैंने क्या किया ना बच्चों, इस प्रकार से मैंने ज्वाइंट कर दिया, ठीक है, ए बी और सी। अब देखो पॉइंट डी की बात की जा रही थी, तो अगर मेरा पॉइंट डी यहाँ पर रहेगा बच्चों, ठीक है, तो मेरा पैरेललोग्राम कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। अब देखो पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी हम जानते हैं, अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला साइड और ये वाला साइड कॉन्ग्रुएंट होंगे, और ये वाला साइड और ये वाला साइड क्या हो जाएंगे बच्चों, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, अगर हमने पॉइंट डी को इधर ले लिया, यहाँ पर ले लिया, तो फिर क्या होगा, अगर यहाँ पर डी टू आ गया तो फिर हमारा पैरेललोग्राम कुछ इस प्रकार से बनेगा। देखो ये वाले अभी पैरेललोग्राम की मैं बात कर रही हूँ, दिस वाले की, ठीक है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, अपोजिट साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो देखिएगा इसका अपोजिट साइड, इसका अपोजिट साइड क्या होगा बच्चों, ये होगा, ठीक है, यानी ये जितना उतना ही ये भी होगा, और वैसे ही इसका अपोजिट क्या है ये, मतलब ये जितना उतना ही ये भी होगा, ठीक है। अब देखो अगर मैंने पॉइंट डी इधर ले लिया, ओके, ये डी थ्री, और मैं इसको इस प्रकार से ज्वाइन करती हूँ तो मुझे पैरेललोग्राम कुछ ऐसा मिलेगा। देखो अभी इसकी बात कर रही हूँ, हाँ देखते जाओ, जिसको मैंने डार्क किया उसकी बात कर रही हूँ, ओके। तो इसमें अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो देखो बच्चों इसका अपोजिट क्या होगा, ये वाला साइड है ना, तो इधर तीन लाइन खींचा है तो इधर भी तीन लाइन खींच दीजिएगा, मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट। वैसे ही इसका अपोजिट ये वाला होगा तो ये दोनों भी आपस में क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो बस यही फिगर मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है बच्चों। अभी हम लोग क्या कंसिडर करेंगे ना, जो हमारा डी वन है इसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग मान लेते हैं x one comma y one, ठीक है। और ये जो डी टू है इसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग कंसिडर कर लेते हैं x two comma y two, ठीक है। यहाँ पर हमने लिख दिया x two comma y two, और इसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग मान लेते हैं बच्चों x three comma y three, ठीक है। तो हमें एक्चुअल में करना क्या था, हमें यही बताना था ना, डी के कोऑर्डिनेट्स का ही, अम, हमको पता लगाना है, ठीक है। यानी हमें x one y one, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री के वैल्यूज़ फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे ना हमको मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। अब कैसे होगा बताती हूँ आपको, चिंता मत करना, बहुत ही ईजी है बच्चों, बस आपको ये फिगर समझना था, ओके। चलो अभी देखते हैं, और यहाँ पर जो भी पॉइंट्स दिए गए पहले तो हम लोग उनको लिख लेते हैं। तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं given vertices are point A, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है बच्चों फाइव कॉमा सिक्स, फिर जाके पॉइंट बी, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं one comma minus two and C जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं थ्री कॉमा माइनस टू, ठीक है बच्चों। अब देखो पॉइंट डी के कितने लोकेशंस हो सकते हैं, तीन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि there can be, there can be three locations of, three locations of vertex D, vertex D है ना। जो हमारा वर्टेक्स डी है बच्चों उसके कितने लोकेशंस हो सकते हैं, तो तीन लोकेशंस हो सकते हैं। कौन कौन से, यहाँ पे लिख देते हैं, दैट इज डी वन जिसके कोऑर्डिनेट्स को हमने x one y one consider किया है, फिर डी टू भी हो सकता है जिसके कोऑर्डिनेट्स को हमने x two y two consider किया है, या फिर डी थ्री भी हो सकता है बच्चों जिसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोगों ने x three and y three consider कर लिया है, ठीक है। अभी हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, देखो अभी हम लोग ना ये वाला पैरेललोग्राम लेते हैं, ठीक है। ए देखो A B C D one बराबर, तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि quadrilateral A B C D one is a parallelogram. ये क्या है बच्चों, ये एक पैरेललोग्राम है। अब देखो अगर ये पैरेललोग्राम है तो इसके जो अपोजिट साइड्स होंगे वो क्या हो जाएँगे, आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे। यानी क्या, देखो ए डी वन जो है ये कॉन्ग्रुएंट होगा किसके, बी सी के। तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि अगर ये पैरेललोग्राम है तो फिर A D one which is equal to क्या होगा बच्चों, बी सी होगा, ठीक है। इसका आप रीजन क्या लिखोगे, opposite sides of a parallelogram are equal, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिएगा opposite sides of, opposite sides of a parallelogram, parallelogram are equal लिखो या फिर कॉन्ग्रुएंट लिखो, चलेगा, ठीक है। इसको आप लोग इक्वेशन नंबर वन लिखिएगा बच्चों, ठीक है। अब देखिएगा ये वाला पैरेललोग्राम हमने लिया था, अभी हम लोग ये वाला पैरेललोग्राम लेंगे, कौन सा है, दिस वाला, ठीक है। अभी इस पार्ट को भूल जाना। तो इसका नाम कैसे लिखोगे, A C B D two, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि quadrilateral A C B D two is a parallelogram. ये क्या है, ये एक पैरेललोग्राम है बच्चों। अब सुनो ध्यान से, अगर ये पैरेललोग्राम है तो फिर इसके जो अपोजिट साइड्स हैं वो क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट। कहने का मतलब क्या है कि ए डी टू किसके इक्वल होगा, बी सी के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि A D two which is equal to B C. इसका रीजन क्या लिखोगे, इसको लिखिएगा equation number two, opposite sides of a parallelogram are congruent, ठीक है। ऐसे लिख दीजिएगा कि opposite sides of a parallelogram are congruent. Congruent भी लिख सकते हो, इक्वल भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी, ठीक है। चलिए ये भी हमने लिख दिया। अब देखो बच्चों इक्वेशन नंबर वन और टू से हमको क्या समझ में आता है, यहाँ पे देखिएगा A D one which is equal to क्या है बच्चों, बी सी है, और A D two which is equal to क्या है, बी सी। दोनों साइड में क्या है बच्चों, मतलब दोनों देखो यहाँ पे भी यहाँ पे भी क्या है, बी सी। तो अगर राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट साइड भी क्या होगा बच्चों, इक्वल होगा। यानी हम क्या बोल सकते हैं वन और टू से कि ए डी वन जो है वो ए डी टू के इक्वल हो जाएगा, है ना। कहाँ से बोला, फ्रॉम वन एंड टू, यहाँ पे लिखिएगा फ्रॉम वन एंड टू। अब ज़रा ध्यान से देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि ए डी वन जो है, देखो A D one which is equal to क्या है बच्चों, ए डी टू। इसका मतलब आप समझ रहे हो क्या, ये जो पॉइंट ए है ना, ये क्या होगा, mid point of this, this segment, यानी डी टू और डी वन का जो मिड पॉइंट है वो क्या हो जाएगा बच्चों, ए हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये दोनों क्या है, इक्वल है, समझ रहे हो कि नहीं। वैसे तो हमने फिगर में दिखाया ही है, लेकिन लिख करके भी दिखाना जरूरी था, इसीलिए हमने इस प्रकार से किया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि therefore point A is the mid point of mid point of seg D two D one, बराबर। मतलब ये जो ए है ये इस सेगमेंट का क्या है बच्चों, मिड पॉइंट है, ठीक है। तो जैसे हमने इसको मिड पॉइंट दिखाया उसी प्रकार से इसको भी दिखाएंगे, ठीक है। तो बार बार आपको इतना सारा लिखने की ज़रूरत नहीं है, अभी आप बस ऐसे लिख दो। सिमिलरली हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि ये जो पॉइंट बी है ये क्या है, मिड पॉइंट है डी टू और डी थ्री का, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पॉइंट बी इज द, यहाँ पे पूरा दिखाया ना तो अभी बार बार आपको दिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्या लिखेंगे, point B is the mid point of, mid point of seg D two D three. और देखो बच्चों एक और बात बताती हूँ, जैसे कि फिगर में तो हमने दिखाई दिया है तो वो सामने से दिख रहा है ना, ये देखो ये, ये कॉन्ग्रुएंट है इसके, है ना, दोनों के दोनों क्या है बच्चों, बराबर है। और अगर ऐसा है तो पॉइंट बी क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा। उसी प्रकार से ये देखो ये वाला साइड ये वाला साइड दोनों क्या है, इक्वल है, बराबर। मतलब ये जो पॉइंट सी है वो क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा, सिंपल सी तो बात है। तो ये हमने लिख दिया। और फिर हम आगे ये भी लिख देते हैं कि ये जो पॉइंट सी है ये क्या है, mid point D one D three का। तो क्या लिखेंगे, point C is the mid point of, ये देखो मैंने कैसे लिख दिया, रुको रुको पूरा लिखा ही नहीं, is the mid point of, mid point of किसका मिड पॉइंट है, तो डी टू डी थ्री का। फिर यहाँ पे लिखेंगे point C is the mid point of D three D one, ठीक है, डी वन डी थ्री लिख दो या फिर डी थ्री डी वन लिख दो, चलेगा, ठीक है बच्चों। तो अब सुनिएगा ध्यान से, अगर ये इसका मिड पॉइंट है तो हम लोग यहाँ पे मिड पॉइंट फार्मूला लगा सकते हैं। तो अभी हमें क्या करना है, सीधे सीधे मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगाना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे by mid point formula. Mid point formula आप लोगों को आता है ना बच्चों, बस अभी आप ध्यान से देखते रहो। ये देखो इसके कोऑर्डिनेट्स है ना हमारे पास, देखो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स क्या है फाइव कॉमा सिक्स, फिर पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट्स क्या है one comma minus two, point C के कोऑर्डिनेट्स क्या है बच्चों थ्री कॉमा माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ पर देखना पॉइंट ए क्या है बच्चों, इसका मिड पॉइंट है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर देखो ये जो पॉइंट ए है इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है फाइव, तो ये किसके इक्वल होगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर ये जो एक्स कोऑर्डिनेट्स है ना दोनों पॉइंट के, उनको हम लोग प्लस कर देंगे और डिवाइड करेंगे टू से, पता है ना आपको मिड पॉइंट फॉर्मूला। तो चलिए फिर डायरेक्टली लिखते हैं five which is equal to, देखते जाइएगा आप लोग, यहाँ पे लिखेंगे five which is equal to किसके इक्वल होगा बच्चों, तो हम क्या करेंगे ये जो दोनों एक्स कोऑर्डिनेट्स हैं इनको प्लस कर देंगे, तो x two plus x one आएगा, यहाँ पे लिख दीजिएगा x two plus x one और डिवाइड कर देंगे टू से, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो टू दिखाई दे रहा है इसको इस साइड ले लो, तो टू जब इधर आएगा तो बच्चों मल्टीप्लाई में हो जाएगा, डायरेक्टली कर दूँ क्या, चलो मैं डायरेक्टली कर देती हूँ। हाँ देखो फाइव टू ज़ा टेन, यहाँ पर हो जाएगा ten which is equal to x two plus x one, बराबर। इसको आप लोग लिखेंगे इक्वेशन नंबर, कौन सा इक्वेशन लिखा जाए, तो टू तक तो हुआ था ना, इसको आप लोग थ्री लिख दीजिए, ठीक है। तो जैसे हमने एक्स कोऑर्डिनेट का किया उसी प्रकार से वाई का भी कर लेते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट क्या है, ए का सिक्स है, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे बच्चों सिक्स, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो देखो y two plus y one है ना, y two plus y one upon में टू। अब टू को इस साइड ले लो, तो जब टू इधर आएगा तो बच्चों सिक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सिक्स टू सा क्या होता है ट्वेल्व होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे बच्चों twelve which is equal to y two plus y one. इसको आप लोग लिखिएगा इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है, ये फोर है, रुकिए मैं लिखती हूँ इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं, तो देखते जाइएगा बस आप लोग। यहाँ पर देखो बच्चों ये जो पॉइंट बी है ये क्या है, मिड पॉइंट है इस वाले सेगमेंट का। तो यहाँ पर देखो इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों वन है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा x two plus x three कर देंगे और डिवाइड करेंगे हम लोग यस एवरीवन टू से, ठीक है। अब टू को इस साइड ले लो तो टू इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यानी कि टू वन ज़ा two which is equal to x two plus x three. इसको आप लोग लिखिएगा इक्वेशन नंबर फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसी के बगल में वाई का भी कर देते हैं, है ना, साथ साथ में दोनों करते जाते हैं। देखो यहाँ पर y कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों माइनस टू, तो हमने लिख दिया इधर माइनस टू, ये किसके इक्वल होगा, तो y two plus y three divide कर देंगे हम लोग टू से, ठीक है, y two plus y three divided by two. अब देखो बच्चों टू को इस साइड ले लो तो टू टू सा क्या हो जाएगा फोर, यानी यहाँ पर क्या आएगा बच्चों minus four which is equal to Y two plus y three, इसको आप लोग लिखिएगा इक्वेशन नंबर सिक्स, ठीक है। अब देखो बच्चों थोड़ा और आगे चलते हैं। यहाँ पे देखो ये जो पॉइंट सी है ये क्या है, mid point of this segment है ना। तो इसमें देखो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों आपका थ्री है, तो ये किसके इक्वल आएगा, देखो three which is equal to क्या हो जाएगा, x one plus x three, x one plus x three divided by two. अब टू को इधर ले लेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, यानी six which is equal to x one plus x three हो जाएगा, ठीक है। इसको लिखेंगे हम लोग इक्वेशन नंबर सेवन, बराबर। अब देखो इधर ही हम लोग y का भी कर देते हैं, तो y कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों, माइनस टू, तो यहाँ पर हमने लिखा, लिख दिया माइनस टू, तो माइनस टू किसके इक्वल होगा, y one plus y three divided by two, ठीक है। अब देखो टू को इस साइड ले लो तो टू टू सा क्या हो जाएगा बच्चों, फोर हो जाएगा, सही है ना। तो यहाँ पर हमने लिखा minus four which is equal to y one plus y three, ठीक है, यही आएगा ना। इसको आप लोग लिखिएगा इक्वेशन नंबर एट, ठीक है बच्चों, बात समझ में आ रही है। अब सुनिए आगे क्या करना है। अभी देखिएगा हमको कैसे सारे वैल्यूज मिलेंगे, बस आप देखते जाओ। यहाँ पर देखो बच्चों जो एक्स वाले इक्वेशंस है ना उनको हम लोग एक साथ लेकर के प्लस कर देते हैं। क्या बोला मैंने, जो एक्स वाले इक्वेशंस हैं उनको एक साथ लेकर के प्लस कर देते हैं। तो देखो हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री, फाइव और सेवन को प्लस करेंगे। तो क्या लिखेंगे अभी इधर, एडिंग इक्वेशन थ्री फाइव, ये देखो यहाँ पर थ्री फाइव एंड सेवन। तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में प्लस करना है, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में प्लस करना है। तो इधर देखो बच्चों लेफ्ट साइड में क्या है, यहाँ पर देखो टेन है, तो हम इधर क्या लिखेंगे, टेन लिखेंगे, फिर प्लस, ध्यान से देख करके करना है, हाँ टेन प्लस। यहाँ पर देखो बच्चों ये जो आपका इक्वेशन नंबर फाइव है इसमें क्या है, लेफ्ट साइड में टू है, तो इसमें हम लोग टू को प्लस कर देंगे। फिर इस वाले इक्वेशन में देखो लेफ्ट साइड में क्या है, सिक्स है, तो इसमें हमने सिक्स को प्लस कर दिया। अभी राइट साइड को राइट साइड में प्लस करना है, तो इधर देखो राइट साइड में क्या है, x two plus x one, तो यहाँ पर हमने लिख दिया जी x two plus x one. फिर इसमें प्लस करेंगे, इधर देखो बच्चों इधर राइट साइड में क्या है, x two plus x three, तो यहाँ पर हमने लिख दिया x two plus x three, ठीक है। और इसमें हम प्लस करेंगे किसको, इधर देखो क्या है, x one plus x three, तो इसको मैं थोड़ा इधर नीचे लिखती हूँ, देखो x one plus x three, ठीक है। अब देखो बच्चों ये क्या होगा, दस दो कितना होता है बारह, बारह छः कितना होता है बारह और छः अट्ठारह, तो यहाँ पर आ जाएगा अट्ठारह। और यहाँ पर क्या होगा बच्चों देखते जाइएगा, x one plus x one यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स वन, ठीक है। फिर plus x two plus x two यहाँ पर हो जाएगा two x two, x three और x three two x three, ठीक है। अभी हम लोग क्या कर सकते हैं बच्चों, ये जो टू है ना उसको हम लोग बाहर निकाल लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं, तो क्या आएगा एटीन, और टू को हमने कॉमन निकाल लिया ब्रैकेट के अंदर ये आ जाएगा, बराबर। अब टू को इस साइड ले लो तो eighteen divided by two which is equal to x one plus x two plus x three, क्या आ गया बच्चों टू नाइन सा एटीन, यानी यहाँ पर हमें क्या मिलेगा x one plus x two plus x three क्या आ जाएगा, टू नाइन से एटीन, बराबर ये आ गया, सही है ना। अब देखो बच्चों हमें आगे भी इसे सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि हमको तो किसका वैल्यू चाहिए, x one, x two, x three का वैल्यू चाहिए, तो कैसे मिलेगा, रुको मिलेगा, जरूर मिलेगा। अभी हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर देखो बच्चों x two plus x one कितना है, ध्यान से देखो टेन है ना, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ये जो x one plus x two है इसके प्लेस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, टेन लिख सकते हैं कि नहीं, क्या बोलते हो, लिख सकते हैं ना, x two plus x one, इसके प्लेस पे टेन लिख देते हैं। तो इन दोनों के जगह पे हमने टेन लिख दिया plus x three which is equal to nine, ठीक है, ये कहाँ से लिखा, फ्रॉम थ्री, ठीक। अब क्या होगा, तो टेन को उस साइड ले लो तो हमको एक्स थ्री का वैल्यू मिल जाएगा, तो यहाँ पे होगा nine minus ten which is equal to minus one. तो देखो बच्चों एक्स थ्री का वैल्यू हमको मिला है, क्या मिला है, माइनस वन मिला है, बराबर। देखो हमको एक्स थ्री का तो वैल्यू मिल गया, अब हमें एक्स टू और एक्स वन का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो ये कैसे मिलेगा, देखो हम लोग एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे, एक्स थ्री का वैल्यू मिला ना बच्चों, तो अभी सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो कहाँ पर है ये एक्स थ्री, देखो बच्चों यहाँ पर है, है ना। देखो बच्चों हम लोग एक काम करेंगे, क्या करेंगे, चाहो तो आप ये वाला इक्वेशन भी ले सकते हो, मन करे तो ये भी ले लो, चलो यही वाला ले लेते हैं, इक्वेशन नंबर फाइव। इसमें हम क्या करेंगे ना, एक्स थ्री का वैल्यू पुट करेंगे जिससे हमको एक्स टू का वैल्यू मिलेगा। कैसे बताती हूँ ना, देखो अभी हमको एक्स थ्री का वैल्यू ये मिला है, ओके, तो अभी हम इधर लिखेंगे कि put x which is equal to, मतलब x three is equal to minus one in equation, कौन से इक्वेशन में पुट कर रहे हैं बच्चों, इक्वेशन नंबर फाइव में पुट कर रहे हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे इक्वेशन नंबर फाइव। तो देखिए इक्वेशन नंबर फाइव क्या है, x two plus x three which is equal to two, तो यहाँ पर मैंने लिखा x two plus x three, x three के प्लेस पर क्या लिखना है आपको, यस माइनस वन लिखना है, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन और यहाँ पे इक्वल के साइड क्या है टू, ठीक है। अब थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करो, ये माइनस वन को उस साइड लोगे तो बच्चों क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, यानी यहाँ पर हमको क्या मिलेगा एक्स टू, और टू प्लस वन करने पे क्या आता है, थ्री आता है, यानी कि एक्स टू हमको क्या मिला बच्चों, थ्री मिला, ठीक है। तो हमें एक्स टू भी मिल चुका है। अब बारी है एक्स वन की। अब एक्स वन कैसे मिलेगा तो बताती हूँ ना आपको। हम एक काम करते हैं, यहाँ पे है ना एक्स वन, तो इक्वेशन नंबर सेवन में एक्स थ्री का वैल्यू पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा कि put x three which is equal to minus one in equation seven, ठीक है। चलो बच्चों इक्वेशन सेवन देखिएगा क्या है, x one plus x three which is equal to six. तो यहाँ पर मैंने लिखा x one plus x three, x three कितना था, ये देखो माइनस वन, यहाँ पे लिख दिया माइनस वन, जो किसके इक्वल है, सिक्स के इक्वल है, तो यहाँ पर हमने लिख दिया जी सिक्स। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो x one is equal to क्या हो जाएगा, माइनस वन उधर जाएगा तो प्लस वन, यानी six plus, six plus one क्या हो जाएगा बच्चों, सेवन। मतलब देखो हमको एक्स वन कितना मिला, एक्स वन हमको सेवन मिला, ठीक है बच्चों। तो देख लीजिए यहाँ पर हमने, अ, क्या क्या फाइंड आउट कर लिया, एक्स थ्री हमको मिल चुका है, एक्स टू भी मिल चुका है और एक्स वन भी मिल चुका है, ठीक है।
तो यही तो हमको बताना था। अब जैसे हमने x के सारे वैल्यूज़ निकाले बच्चों, उसी तरीके से आपको क्या करना है, y के भी वैल्यूज़ निकालने हैं, ठीक है। तभी उसके लिए क्या करना पड़ेगा, चलो मैं इधर ही थोड़ा करने का प्रयास करती हूँ, शायद से इसी में आ जाए। देखो ये जो y वाले हैं ना, इन सभी को एक साथ प्लस कर देते हैं। तो क्या लिखेंगे हम लोग, इसके आगे का देखना, अभी y वाला कर रही हूँ, हाँ नहीं हटेगा तो अब मैं इसको रफ करूँगी। हाँ पहले इधर करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे लिखते हैं एडिंग इक्वेशन, कौन कौन से इक्वेशंस हैं, इक्वेशन फोर, सिक्स एंड एट, ठीक है। इन सभी को प्लस करते हैं बच्चों, तो क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में प्लस करेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में प्लस करेंगे। तो यहाँ पर देखो बच्चों, लेफ्ट साइड में क्या है, ट्वेल्व है ना, तो हम लिख देंगे इधर ट्वेल्व प्लस, इधर देखो ये इक्वेशन नंबर सिक्स में क्या है, माइनस फोर, तो यहाँ पर हमने लिख दिया जी माइनस फोर प्लस एट में क्या है, माइनस फोर, इधर भी माइनस फोर, हाँ चलो आया है तो क्या करें, ये किसके इक्वल होगा, तो अभी राइट साइड को राइट साइड में प्लस करना, तो यहाँ पे देखो राइट साइड में क्या है, y two plus y one, तो यहाँ पर हमने लिख दिया जी y two plus y one. इसमें हमको प्लस करना पड़ेगा। इधर देखो राइट साइड में क्या है, y two plus y three को, y two plus y three, ठीक है, और इसमें हम प्लस करेंगे, यहाँ पर देखो किसको, y one plus y three को, तो मैं इसको थोड़ा नीचे लिख देती हूँ, y one plus y three, y one plus y three. अब देखो इधर क्या आएगा, तो ये माइनस ये माइनस, तो माइनस फोर माइनस फोर क्या हो जाएगा, माइनस एट, और ट्वेल्व माइनस एट करोगे तो कितना आता है बच्चों, बारह में से आठ गया तो चार आता है, तो यहाँ पर आ जाएगा चार, ठीक है। इधर क्या होगा, देखो y one plus y one, two y one हो जाएगा, यहाँ पर लिख दिया जी हमने टू वाई वन प्लस, ये देखो y two plus y two, two y two, और फिर y three plus y three, two y three. अब टू को इस साइड लेना पड़ेगा, सबसे पहले तो टू को कॉमन ले लो, यहाँ पे फोर को रहने दो, टू को हमने बाहर निकाल लिया, तो ब्रैकेट के अंदर आएगा y two plus y one plus y three, ठीक है। अब टू को इस साइड ले लेंगे तो फोर अपॉन टू हो जाएगा, which is equal to y one plus y two plus y three, ठीक है। अब इसको कैंसिल कर दो बच्चों, टू टू सा क्या हो जाएगा, टू टू सा फोर हो जाएगा, यानी हमें यहाँ पर मिला क्या, देखो इधर मैं थोड़ा नीचे लिखती हूँ, y one plus y two plus y three which is equal to क्या आया बच्चों, टू आया, ठीक है। तो इतनी बात आप लोगों को समझ में आई कि नहीं, अभी हमें आगे करना पड़ेगा, तो आप बोलो तो क्या मैं इसको रफ कर दूं या फिर रुकिए कुछ करती हूँ। आप एक काम करो, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं ये वाला रफ करके ना इसके आगे का बताती हूँ। चलिए बच्चों अभी आपको आगे का बताती हूँ। तो देखो उधर हमको क्या मिला था, y one plus y two plus y three which is equal to two, ठीक है। अब इसके आगे का करते हैं, तो देखो बच्चों ये जो है y one plus y two, इसके प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, इधर देखना इक्वेशन नंबर फोर में क्या लिख सकते हैं, ट्वेल्व लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे बच्चों, ट्वेल्व लिख देंगे plus y three which is equal to two. ये कहाँ से लिखा है, इक्वेशन नंबर फोर से लिखा है, यहाँ पे हम बता देंगे फ्रॉम फोर, ठीक है।
अब क्या होगा, ये जो ट्वेल्व है इसको उस साइड ले लो तो क्या हो जाएगा बच्चों, वाई थ्री, देखो ऐसे y three which is equal to two minus twelve, two minus twelve करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, माइनस टेन आ जाएगा, ठीक है। इसको कौन सा इक्वेशन रखोगे, कोई इक्वेशन मत रखो, यहाँ पे आपको ना वाई थ्री का वैल्यू मिला है कितना, माइनस टेन, बराबर। अभी हम लोग क्या करेंगे ना, आ, क्या करेंगे, देखो यहाँ पर वाई थ्री कहाँ पर है, यहाँ पर है, है ना। तो इक्वेशन नंबर सिक्स में हम लोग ना वाई थ्री का वैल्यू पुट कर देते हैं, जिससे हमको किसका वैल्यू मिल जाएगा बच्चों, वाई टू का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लिखेंगे कि put y three which is equal to minus ten in equation, कौन से इक्वेशन में पुट करना है, तो इक्वेशन नंबर सिक्स में हमको पुट करना है, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, y two plus y three, तो हमने लिखा है इधर y two plus y three, y three का वैल्यू क्या है बच्चों, माइनस टेन है, विच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस फोर। अब ये जो माइनस टेन है इसको उस साइड लेकर के जाओ तो क्या हो जाएगा बच्चों, जब माइनस टेन उधर जाएगा तो प्लस टेन हो जाएगा, और टेन माइनस फोर करिए क्या आएगा, प्लस सिक्स, यानी कि वाई टू का वैल्यू हमको क्या मिला बच्चों, वाई टू का वैल्यू हमको मिल चुका है प्लस सिक्स, ठीक है। अब हमें वाई वन का वैल्यू चाहिए तो ये कैसे मिलेगा, देखो इक्वेशन नंबर एट में हम लोग किसका वैल्यू पुट करते हैं, वाई थ्री का वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि put y three is equal to minus ten in equation eight, ठीक है। तो इक्वेशन एट क्या है बच्चों, देखो minus four which is equal to y one plus y three, तो यहाँ पर लिखते हैं देखिए y one plus y three का वैल्यू, ये देखो माइनस टेन, यहाँ पर लिख देंगे minus ten which is equal to minus four, I think वही आएगा शायद से, यस वही आएगा, है ना। चलो फिर भी करते हैं इसको, माइनस टेन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस टेन हो जाएगा, यानी y one which is equal to plus ten. अब माइनस करो, बोलो इधर सिक्स आ जाएगा, यानी कि वाई वन भी हमको क्या मिला बच्चों, प्लस सिक्स मिला, ठीक है। ये वाई टू है, ये वाई वन है और ये क्या है बच्चों, वाई थ्री है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो हमने y one, y two, y three भी बता दिया और एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री भी बता दिया, और यही तो हमको बताना था। तो लास्ट में आंसर आप कैसे लिखोगे कि the possible pairs of coordinates of the, एक काम करो पहले तो आप ऐसे लिख लो कि ये जो डी वन है, डी वन हमको क्या मिला है बच्चों, डी वन क्या था, एक्स वन और एक्स वन और वाई वन, तो एक्स वन हमको क्या मिला है इधर से देखना पड़ेगा, एक्स वन यहाँ पे कहीं पे मिला था ना, ये देखो सेवन, ठीक है। तो इधर हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, सेवन लिखेंगे। फिर वाई वन हमको क्या मिला, ये देखो सिक्स, तो सेवन कॉमा सिक्स लिखना। फिर ये जो डी टू है इसके कोऑर्डिनेट्स को हमने x two y two consider किया था, तो देखो बच्चों एक्स टू हमको क्या मिला था, ये देखो इधर थ्री मिला था, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे थ्री, और वाई टू हमें क्या मिला, यस सिक्स मिला, ओके। और जो हमारा डी थ्री है बच्चों, डी थ्री, इसके कोऑर्डिनेट्स को हमने x three y three consider किया था, तो एक्स थ्री हमको कितना मिला था, देखो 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 इधर, ये देखो माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे माइनस वन, और वाई थ्री हमको क्या मिला बच्चों, यस माइनस टेन, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे माइनस टेन, सही है ना, सब कुछ सही है, अच्छे से देखना पड़ेगा, है ना, गलती नहीं होनी चाहिए।
यस, तो हमने ये तीनों जो, अ, ये थे मतलब पॉइंट्स थे उनके कोऑर्डिनेट्स का पता लगा लिया है। तो अभी लास्ट में आपको आंसर लिखना है कि therefore the possible pairs of pairs of coordinates of the fourth vertex, इसको अब मैं मिटा देती हूँ, फोर्थ वर्टेक्स डी आर, क्या क्या हो जाएगा। पहला पेयर देखो बच्चों क्या है, सेवन कॉमा सिक्स, दूसरा पेयर क्या हो सकता है थ्री कॉमा सिक्स, और तीसरा पेयर क्या हो सकता है बच्चों minus one comma minus ten. Okay, तो ये हो गया जी आपका फाइनल आंसर। आप लोग देख लीजिए बच्चों। तो यहाँ पर question number 21 फाइनली कंप्लीट हुआ। थोड़ा सा बड़ा था पर अगर आप लोग इसको, अ, प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। चलिए बच्चों आप इसको लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों अभी हम लोग लास्ट वाला क्वेश्चन भी देख ही लेते हैं। तो देखिएगा इसमें क्या दिया है, find the slope of the diagonals of a quadrilateral with vertices A B C and D. यानी कि आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल है, देखो यहाँ पे मैं ना ड्रॉ कर देती हूँ, ये रहा क्वाड्रिलेटरल जिसके वर्टाइसेस क्या है बच्चों ए बी सी डी, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसके जो डायगनल्स रहेंगे ना उनका स्लोप हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है। जैसे कि हमें ए सी का स्लोप बताना है और हमको बी डी का स्लोप बताना है, ठीक है। तो चलिए फिर इसको तो हम फटाक से सॉल्व कर लेंगे यूँ चुटकियों में, है ना। लास्ट वाला क्वेश्चन काफ़ी आसान है, इसके पहले वाला क्वेश्चन कितना बड़ा दिया था, ये देखो कितना आसान दे दिया। चलो यहाँ पे जो वर्टाइसेस है पहले हम लोग लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे कि गिवन वर्टाइसेस, इस प्रकार से लिख लो, वर्टाइसेस आर। तो देखो ये जो आपका ए है इसके कोऑर्डिनेट्स हैं वन कॉमा सेवन, बी के कोऑर्डिनेट ये हो गए, फिर सी का कोऑर्डिनेट एंड डी का कोऑर्डिनेट हो गया माइनस थ्री कॉमा थ्री, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पर ये जो आपका क्वाड्रिलेटरल है इस प्रकार से लिखो ना कि given vertices of quadrilateral A B C D, ठीक है, A B C D R, और ये हमने लिखा बराबर। अब देखो बच्चों इसमें आपका जो डायगोनल है वो क्या हो जाएगा ए सी और बी डी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि A C and B D are diagonals, मतलब ये दोनों क्या है बच्चों, ये दोनों डायगनल्स हैं। अब इनका स्लोप हम लोगों को बताना है ना, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे Slope of AC, AC का स्लोप निकालेंगे। तो जब हम AC का स्लोप निकाल रहे हैं तो इन दोनों पॉइंट्स को हमें कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो बच्चों, स्लोप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, y two minus y one, x two minus x one, बराबर। तो देखो इसके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग मान लेते हैं एक्स वन और वाई वन, इसके कोऑर्डिनेट्स को एक्स टू और वाई टू हम लोग मान लेते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर देखिएगा ए और सी हमें लेना है, तो ए के कोऑर्डिनेट्स को हमने क्या माना है बच्चों, x one and y one, और इसके कोऑर्डिनेट्स को एक्स टू वाई टू। तो ऊपर क्या आता है, y two minus y one, तो वाई टू बोलो क्या है, yes minus three minus y one क्या है बच्चों, सेवन। फिर उसके बाद एक्स टू माइनस क्या आता है, एक्स वन, तो यहाँ पे देखो एक्स टू क्या है बच्चों, जीरो, माइनस एक्स वन क्या है, ये देखो वन, ठीक है। फिर चलो यहाँ पे माइनस करते हैं, माइनस सेवन माइनस टेन क्या हो जाएगा, माइनस सेवन माइनस सेवन क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। और फिर इधर नीचे क्या आएगा, जीरो माइनस वन करेंगे तो यस माइनस वन आएगा, बराबर। अब देखो माइनस से माइनस कैंसिल, यानी यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, टेन, ठीक है। तो स्लोप ऑफ ए सी कितना आ गया, टेन आ गया। अभी हमको स्लोप ऑफ बी डी बताना है, तो ये भी हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। अभी हम यहाँ पे लिखेंगे स्लोप ऑफ बी डी, ठीक है। अब ये कैसे मिलेगा, तो देखो बच्चों इसके कोऑर्डिनेट्स को आप लोग कंसिडर कर लीजिए एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो फॉर्मूले में क्या आता है, पहले तो y two minus y one, तो वाई टू क्या है थ्री, यहाँ पर लिखेंगे थ्री माइनस थ्री, है ना, वाई वन तो थ्री है। फिर आ, क्या आता है x two minus x one, x two क्या है बच्चों माइनस थ्री और माइनस एक्स वन क्या है, ये सिक्स है, बराबर। फिर थ्री माइनस थ्री करेंगे तो जीरो और माइनस थ्री माइनस सिक्स यहाँ पे आ जाएगा माइनस नाइन। और देखो बच्चों जीरो अगर ऊपर है और नीचे कुछ भी रहने दो, आंसर तो आपका जीरो ही आता है, मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो स्लोप ऑफ बी डी क्या आ गया बच्चों, जीरो आ गया, यानी हमने दोनों भी डायगोनल्स का जो स्लोप था वो हमने फाइंड आउट कर लिया। तो यहाँ पे हम लास्ट में आंसर लिख देंगे कि the slope of the diagonals, the slope of the diagonals are क्या है बच्चों, टेन एंड जीरो, ओके, समझे कि नहीं। तो बस ये हो गया जी आपका फाइनल आंसर। और ये फिगर ड्रॉ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आपको बनाना है तो बनाओ, नहीं बनाना है तो मत बनाओ, छोड़ दो, ठीक है। तो देख लीजिए बच्चों यहाँ पे फाइनली आपका ये जो Problem set 5 है ये कंप्लीट हुआ, और इसी के साथ ही जो आपका चैप्टर नंबर 5 है बच्चों ये भी कंप्लीट होता है। मैंने इसके सारे एक्सरसाइज यानी कि प्रैक्टिस सेट्स भी करवा दिए हैं और प्रॉब्लम सेट के सारे क्वेश्चंस भी करवाए हैं। तो अगर आपको कोई भी वीडियो नहीं मिल रहा है तो बस आपको प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर जाओगे ना बच्चों हर एक लेसन के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है। तो सारे वीडियोस आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, ओके। तो ज़्यादा घूमो मत, सीधे सीधे प्लेलिस्ट में जाओ और जा करके वीडियोस देखो और अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए, ठीक है। और सुनो बच्चों आपको एक और बात बताती हूँ, यहाँ पर मैंने आपको जो भी सॉल्यूशंस करवाए, अगर आपको उसकी पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप लोग Telegram चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर, अ, जो पीडीएफ फाइल रहता है वो अपलोडेड रहता है, ठीक है। उधर जाने का Telegram में और जा करके सर्च करो जो भी आपको प्रैक्टिस सेट चाहिए, प्रैक्टिस सेट 5.1, 5.2, Problem set 5, ठीक है। तो नाम सर्च करोगे ना बच्चों तो वो आएगा, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, ओके। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहो, अपना बहुत ख्याल रखो। चलो गुड बाय एवरीवन।